Earliest people, why were they on the move? मतलब पहले के लोग जो है आखिर इधर उधर क्यों घूमते थे, चलिए पता लगाते हैं। तो हम जो है उन लोगों के बारे में तो जानते ही हैं जो इस सब कॉन्टिनेंट में 20 लाख साल पहले से रहा करते थे। आज जो है हम उन्हें हंटर गैदरर कहते हैं। उनका जो ये नाम है यह भोजन का इंतजाम करने की जो तरीके हैं उसके आधार पर पुकारा जाता है। ये जो है आमतौर पर खाने के लिए जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियां और चिड़िया को पकड़ते थे, फल फूल दाने पौधे पत्तियां अंडे जो हैं इकट्ठा करते थे और ये सब जो है करने के चक्कर में एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। तो अगर हम मोटे तौर पर बात करें तो हंटर गैदरर के एक जगह से दूसरे जगह घूमने के बहुत सारे कारण हैं। चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला कारण ये है कि अगर जो है वे एक जगह पर टिकते तो वहां के जो जितने भी प्लांट और एनिमल रिसोर्सेज थे वे एक एक करके खत्म कर देते, इसलिए और भोजन की तलाश में जो है उन्हें दूसरी जगह पर जाना पड़ता था। अगर हम दूसरे रीजन की बात करें तो जो एनिमल होते थे वे अपने शिकार की तलाश में एक जगह से दूसरे जगह जाते रहते थे। वहीं डियर और वाइल्ड कैटल मतलब कि हिरन और जो मवेशी होते थे ये ग्रास और लीव्स की तलाश में जो है एक जगह से दूसरे जगह जाते रहते थे। इसलिए इन जानवरों का शिकार करने वाले जो हैं इनको फॉलो करते हुए इधर से उधर जाते रहते थे। अगर तीसरे रीजन की बात करें तो पेड़ों में और पौधों में जो है फल फूल जो आते हैं वे अलग-अलग मौसम में आते हैं, इसलिए लोग जो हैं इनकी तलाश में अलग-अलग मौसम में अलग-अलग इलाकों में घूमते रहते थे। और लास्टली अगर हम चौथे रीजन की बात करें तो हम जानते ही हैं कि पानी के बिना किसी भी इंसान, पेड़ पौधे का जिंदा रहना पॉसिबल नहीं है। और ये जो पानी है ये लेक, स्ट्रीम और रिवर में पाई जाती है। हालांकि इनमें से बहुत सारे जो रिवर्स और लेक हैं वे पेरेनियल होते हैं, मतलब कि उनमें जो है पानी पूरे साल भर रहता है। लेकिन इनमें से बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो सीजनल होते हैं और इसलिए ऐसी झीलों और नदियों के किनारे बसे लोगों को जो है ड्राई सीजन मतलब कि विंटर और समर में जो है पानी की तलाश में इधर-उधर जाना पड़ता होगा। तो इन चारों कारणों के थ्रू हमने जाना कि हंटर गैदरर जो है एक जगह से दूसरे जगह क्यों जाते रहते थे।